जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हरियाणा द्वारा पिछले छः सालों में पूछे गए एग्जाम्स में पुराने क्वेश्चनों की जो Series है उसका आज का हमारा पहला नंबर क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इक्यानवे, ये जो हम कर रहे हैं आज वो है हरियाणा पटवारी परीक्षा 2015 में आए हुए सारे क्वेश्चन। ओके, क्वेश्चन नंबर एक, किस गैस को हास्य गैस कहा जाता है? यानी कि हंसने वाली, ये है नाइट्रस ऑक्साइड को हास्य गैस कहा जाता है। नेक्स्ट, यातायात सिग्नलों में लाल बत्ती का प्रयोग क्यों किया जाता है? जो रेड सिग्नल होते हैं, जो लाल बत्ती होती है वो लाल ही क्यों होती है? कहने का मतलब ये है क्योंकि लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है और लाल रंग दूर से दिखाई देता है, इसलिए सिग्नल्स पर लाल बत्ती का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो जो तना होता है पौधे का वो हल्दी होता है जिसको हम यूज करते हैं। नेक्स्ट, एंजियोप्लास्टी साफ करने का की एक प्रक्रिया है। तो एंजियोप्लास्टी क्या साफ करने की एक प्रक्रिया है? यह अवरुद्ध हृदय धमनियों को साफ करने की एक प्रक्रिया है। अवरुद्ध हृदय धमनियों से क्या मतलब है? यानी कि हमारे हृदय की वो धमनियां जो कि रुकावट पैदा हो जाती है जिनमें, उनको साफ करने के लिए डॉक्टर्स द्वारा एंजियोप्लास्टी की जाती है। नेक्स्ट, मीथेन किस प्रकार की गैस का मुख्य घटक है? तो मीथेन एक प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ छियानवे, जब किसी दंड चुंबक के दो टुकड़े किए जाते हैं तो क्या प्राप्त होता है? तो हमें दो छोटे पूर्ण चुंबक प्राप्त होते हैं। कहने का मतलब यह है, मान लीजिए आपके पास एक चुंबक है एक फीट लंबा, तो जो गुण उस एक फीट लंबे चुंबक में है, अगर उस चुंबक के दो टुकड़े कर दिए जाएं आधा आधा फीट के, तो वो जो दोनों टुकड़े होंगे उनमें भी सेम गुण होंगे, सेम प्रॉपर्टी होगी, ठीक है, उनके नॉर्थ और साउथ सेम फंक्शन करेंगे और जहाँ से वो चुंबक टूटा है वहाँ से दोबारा नहीं जुड़ पाएगा क्योंकि उसके पोल्स सेम बन जाते हैं। ओके, नेक्स्ट, सिर दर्द शब्द में कौन सा समास समास है? तो दोस्तों सिर दर्द शब्द में समास है तत्पुरुष, यानी कि सिर का दर्द। नेक्स्ट, रस बताओ। शोभित कर नवीनतम लिए, घुटुरुनु चलत रेन तन, मंडित मुख दधि लेप किए। यानी कि ये मुख के ऊपर जो दही है लेप किया हुआ उसका एक वात्सल्य पैदा कर रहा है, तो यहाँ पर वात्सल्य रस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अठानवे, अर्जुन शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो वहाँ पर जो ऑप्शन में एक ही सही था वो हमने यहाँ पे लिख दिया है धनंजय, लेकिन अर्जुन के और भी बहुत सारे पर्यायवाची शब्द होते हैं, जैसे धनंजय, कर्णारी, कौन्तेय, पार्थ, गांडीवधर, गांडीवी, कपिध्वज, सव्यसाची, फाल्गुन, जिष्णु, किरीटी, सकरात्मज, धन्वी, श्वेतवाहन, बृहन्नल, गांडीव धनवा, विभत्सु, पांडुनंदन, गुड़ाकेश, विजय, ऐन्द्र, सकरानंदन। ये हो गए सभी के सभी अर्जुन शब्द के पर्यायवाची। ओके, लेकिन वहाँ ऑप्शन में क्या सही था? धनंजय, बाकी सब गलत थे। नेक्स्ट, इष्ट का विलोम क्या होगा? तो इष्ट का विलोम अनिष्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह सौ एक, इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों इत्यादि शब्द का इति प्लस आदि संधि विच्छेद हो जाएगा। नेक्स्ट, कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है, यानी कि किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? तो यहाँ पर जो निरक्षर में नी उपसर्ग है, चिरकाल में चिर उपसर्ग है, उत्तेजना में उत उपसर्ग है, लेकिन क्षत्रिय में कोई भी उपसर्ग नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन का क्या सही हो जाएगा? क्षत्रिय। क्वेश्चन नंबर 603, तरनी तनुजा तट तमाल में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर तय शब्द, तय वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है, इसी वजह से यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। क्वेश्चन नंबर 604, पित्रादेश में कौन सी संधि है? यहाँ पर यण संधि हो जाएगी, पित्रादेश। अगर पित्रादेश का समास पूछ लिया जाता तो दोस्तों समास कौन सा हो जाता? तत्पुरुष समास, पितृ का आदेश यानी कि पिता का आदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 605, घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा बहुत अनुभवी होना। जैसे हम बातों बातों में एक दूसरे को नहीं बोल देते हैं, अरे भाई इससे पंगा मत ले, इसने तो घाट घाट का पानी पी रखा है, यानी कि ये तो बहुत कुछ जानता है, इसके पास तो बहुत अनुभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 606, किस संशोधन ने राज्य में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी? तो ये संशोधन कौन सा था? तिहत्तरवा, और कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ बयानवे में। नेक्स्ट, हरियाणा में कौन सा पर्यावरण अधिनियम है? तो भाइयों हरियाणा में 1986 का पर्यावरण अधिनियम है। क्वेश्चन नंबर 608, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय दिल्ली में है, नई दिल्ली।
क्वेश्चन नंबर छः सौ नौ, भारत में गेहूँ का जीन बैंक कहाँ पर है? हरियाणा के करनाल में भारत में गेहूँ का जीन बैंक है। ठीक है, भारत का गेहूँ का जीन बैंक कहाँ पर है? करनाल में। क्वेश्चन नंबर 610, भारत में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कब स्थापित किया गया था? 2010 में। कब? 2010 में। क्वेश्चन नंबर 611, एक हेक्टेयर भूमि में कितने एकड़ होते हैं? तो दोस्तों एक हेक्टेयर भूमि में 2.4 समथिंग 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 या कहें 2.5 एकड़ होते हैं। क्वेश्चन नंबर 612, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है वर्तमान प्रधानमंत्री। आज की अगर हम बात करें तो नरेंद्र मोदी जी। ओके, नेक्स्ट, पंचायत विकास के लिए सर्वप्रथम सुझाव देने वाली कौन सी समिति थी? तो पंचायत विकास के लिए सर्वप्रथम सुझाव देने वाली समिति का नाम था बलवंत राय मेहता समिति। ये कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। इसने अपने कब रिपोर्ट सौंपी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। पंचायती राज व्यवस्था कब से लागू हुई? अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से। पंचायत राज व्यवस्था के कितने स्तर बताए बलवंत राय मेहता समिति ने? तीन स्तर बताए। ओके, देखो पंचायत राज से संबंधित है ना, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, 164 क्वेश्चन है, जिसकी मैंने वीडियो ऑलरेडी बना के डाली हुई है, स्टार्टिंग में ही है, सबसे पहली दूसरी वीडियो है ना, उन्हीं में ही है। तो आप इसको एक बार देखोगे ना, सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएँगे, चाहे हरियाणा का एग्जाम हो, चाहे दिल्ली का हो, चाहे रेलवे, एनटीपीसी, कोई भी हो, तो सभी के सभी में यहीं से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आता। पंचायत राज व्यवस्था का 164 सुपर 164 के नाम से डला हुआ है। नेक्स्ट, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम कब शुरू हुई थी? तो भाई ये बात कर रहा है भारत में कब शुरू हुई थी, 2005 में। अगर बात करता हरियाणा में तो 2006 में। ओके, और किन दो जिलों में स्टार्टिंग में हुआ था 2006 में? सिरसा और महेंद्रगढ़ में। 2008 में पूरे हरियाणा में लागू हो गया था। क्वेश्चन नंबर 615, पहली कृषि संगणना कब हुई थी? तो भाइयों छः उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में पहली कृषि संगणना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 616, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? यानी कि NDRI, national dairy research institute, ये वर्तमान में कहाँ पर है? करनाल में। इससे पहले कहाँ पे थी? भाई बेंगलोर में थी, और बेंगलोर में इसकी स्थापना हुई थी 1923 में, लेकिन 1955 में इसे करनाल स्थापित कर दिया गया। नेक्स्ट, नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है? तो भाई नागार्जुन सागर बांध जो है वो ये है आंध्र प्रदेश में, और आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के ऊपर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 618, हरियाणा में सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? गुरुग्राम। ठीक है, नेक्स्ट, फरीदाबाद में कौन सी फैक्ट्री है? तो भाई फरीदाबाद में रबर टायर की फैक्ट्री भी है, ट्रैक्टर की भी है, रेफ्रिजरेटर की भी है, बाटा जूते की भी है, लखानी की भी है, यामा की भी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 620, हरियाणा में भैंस की कौन सी नस्ल विख्यात है? मुर्रा। मुर्रा नस्ल की भैंस बहुत ही प्रसिद्ध है। मुर्रा नस्ल की भैंस को काला सोना भी कहा जाता है। मुर्रा नस्ल की भैंस को एशियन ट्रैक्टर की संज्ञा भी दी गई है। ओके, क्वेश्चन नंबर 621, हरियाणा का राजकीय खेल कौन सा है? तो मेरे प्यारे भाइयों, हरियाणा का राजकीय खेल क्या है? कुश्ती, रेसलिंग। अगर बात की जाए इंडिया का राष्ट्रीय खेल कौन सा है, राजकीय खेल कौन सा है, तो इंडिया का राजकीय खेल है ही नहीं, हॉकी नहीं है। एक आरटीआई से पता चला था इंडिया का वर्तमान में कोई भी राजकीय खेल नहीं है। नेक्स्ट, हरियाणा साहित्य अकादमी की मुख्य पत्रिका कौन सी है? तो भाइयों ये है हरिगंधा। हरियाणा साहित्य अकादमी की मुख्य पत्रिका कौन सी? हरिगंधा। एक होती है हरिप्रभा, वो किसकी है? संस्कृत अकादमी की। गुरुजी हम तो कंफ्यूज हो जाएंगे कि साहित्य अकादमी की कौन सी है और संस्कृत अकादमी की कौन सी है। तो देखो भाई, साहित्य होती है मोटी मोटी किताबें, और मोटी मोटी किताबें जब लाइब्रेरी में रखी होती है, साहित्य जब लाइब्रेरी में रखे होते हैं और काफ़ी दिनों तक यूज ना किया जाए, उनकी साफ़ सफाई ना की जाए, तो जो किताबों के अंदर से, साहित्य के अंदर से गंध आने लगती है, स्मेल आने लगती है। तो साहित्य से क्या आई? गंध। इसलिए कौन सी होगी साहित्य अकादमी की पत्रिका? हरिगंध। ओके, हरिगंधा। नेक्स्ट, कल्पना चावला का जन्म किस जिले में हुआ था? तो कल्पना चावला का जो जन्म है वो करनाल में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? जुलाई 1961 में। और कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई है? एक दो तीन, यानी कि एक जनवरी 2003 को। नेक्स्ट, तरावड़ी में लड़े गए पहले युद्ध में किसकी जीत हुई थी? तो तरावड़ी में लड़े गए पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी। कब हुई थी? ग्यारह सौ इक्यानवे में। किसे हराया था? मोहम्मद गोरी को। नेक्स्ट, स्वाधीनता संग्राम में राव तुलाराम ने किस क्षेत्र से अंग्रेजों का मुकाबला किया था? तो नारनौल क्षेत्र से इन्होंने अंग्रेजों का मुकाबला किया था। नारनौल रेवाड़ी, उस समय जो नारनौल है रेवाड़ी में पड़ता था। नेक्स्ट, बाणभट्ट किस राज्य के राजा के राजकवि थे? तो भाई बाणभट्ट जो है ना वो हर्षवर्धन के राजकवि थे। बाणभट्ट ने एक पुस्तक लिखी थी, कौन सी? हर्षचरितम या कहें हर्षचरित्र। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 627 है, बुजनी आभूषण कहाँ पर धारण किया जाता है? तो भाई बुजनी जो आभूषण है ना वो कानों में पहना जाता है। ठीक है।
देखो भाई, यहाँ तक हमने तकरीबन चालीस के आसपास क्वेश्चन कर दिए हैं तो मैं इतना कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों में ज़रूर शेयर करना और डिस्क्रिप्शन के साथ में मैंने तकरीबन पचास के आसपास क्वेश्चन बता दिए हैं आपको, ठीक है ना? तो दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, thank you, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।